फ्रेंड्स, भिंडी एक ऐसी सब्जी है जो कि ज़्यादातर लोगों को पसंद आती है और लोग इसे अलग अलग तरीके से बना के इंजॉय करते हैं। मेरे चैनल पर भी आपको इसकी बहुत सारी रेसिपी मिल जाएगी और आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूँ, मुझे यकीन है आपको बहुत पसंद आने वाली है। आज मैं लेके आई हूँ मसाला भिंडी की रेसिपी, जिसे आप डेली खाने में बना सकते हैं या फिर किसी पार्टी में भी। तो आइए जल्दी रेसिपी शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं बबली, आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं अपने चैनल babli pandey kitchen में।
masala bhindi बनाने के लिए 400 ग्राम भिंडी को अच्छे से धो के सुखा लिया है और अब इसे बड़े बड़े पीस में हम कट कर लेंगे। बीच से ऐसे चीरा लगा लें और भिंडी को काटने के बाद एक पैन गरम करेंगे और चार से पाँच चम्मच तेल डाल के गरम करके भिंडी को फ्राई कर लेंगे। तो फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है और भिंडी लगभग 80 परसेंट कुक हो जाए तब तक हमें पकाना है। तो देखिए यहाँ पे दो तीन मिनट भूनने के बाद ही भिंडी का कलर कितना अच्छा सा दिख रहा है। तो अंदर तक भिंडी में नमक का स्वाद आ जाए, इसके लिए यहाँ पे डालेंगे हाफ टी स्पून नमक और इससे जल्दी भिंडी कुक भी हो जाएगी और अंदर तक नमक का स्वाद चला जाएगा। मिक्स कर लें एक बार और अब इसे हम कवर करके दो तीन मिनट पका लेंगे। दो तीन मिनट के बाद बस हटा के कवर और इसे हम एक बार चला लेंगे। तो यहाँ लगभग ये एट्टी परसेंट कुक हो चुका है भिंडी। तो फ्लेम को ऑफ करके भिंडी निकाल लेंगे और फ्लेम ऑन करके बचे हुए तेल में एक दो चम्मच तेल और डालेंगे और वन टीस्पून डालें जीरा, एक सूखा लाल मिर्च, दालचीनी और लौंग, साथ ही साथ एक तेज़पत्ता। मसालों का फ्लेवर जब तक आ जाए तब तक इसे पकाएंगे, जलना नहीं चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। और जैसे ही ये पक जाए हम डालेंगे दो प्याज ऐसे बारीक कटा हुआ। प्याज को अच्छी तरह से भूनेंगे। जैसे ही प्याज यहाँ पे ट्रांसपेरेंट हो जाएगा हम डालेंगे one tablespoon ginger garlic paste, आप क्रश करके भी डाल सकते हैं। दो हरी मिर्च ऐसे बारीक कटी हुई और सारी चीज़ों को अच्छे से भूनेंगे जब तक कि इसका कच्चापन ख़त्म ना हो जाए। तो लो टू मीडियम फ्लेम पे लगभग चार पाँच मिनट भूनने के बाद देख सकते हैं अच्छे से मसाले भुन चुके हैं। अब डालेंगे वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर। और यहाँ पे फ्लेम को लो रखना है कि मसाले जले ना। लगभग थर्टी सेकेंड तक मसाले को भूनेंगे, मसाला जलना बिल्कुल भी नहीं चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको। इसके बाद डालेंगे हम टमाटर का प्यूरी। दो बड़े साइज़ के टमाटर को मिक्सी में डाल के इसका पेस्ट बना लिया है मैंने और इसे डाल के हम मसाले के साथ अच्छी तरह से भूनेंगे। अब यहाँ पे फ्लेम को बढ़ा लेंगे क्योंकि ये लिक्विड फॉर्म में आ चुका है, तो अब अच्छी तरह से ऑयल रिलीज होने तक हमें मसाले को भूनना है। तो एकदम अच्छी सी खुशबू आए, ऑयल रिलीज हो जाए तब तक हमें इसे भूनते रहना है। नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग या फिर वन टीस्पून, थोड़ा सा भिंडी में भी डाला था तो आप टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। इसे भी हम मिला लेंगे मसाले के साथ।
कुछ देर भुनने के बाद देख सकते हैं बहुत अच्छे से इसमें से ऑयल रिलीज हो चुका है। तो कोई भी सब्जी टेस्टी बनाना हो मसाला अच्छे से भुनिएगा। तो इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसमें हम ये फ्राई किया हुआ भिंडी जो है ऐड कर लेंगे। तो मसाला भुन चुका है और भिंडी भी अच्छे से कुक है। तो बस अब कुछ देर के लिए हमें पकाना है जिससे कि भिंडी में मसाले का स्वाद आ जाए। हल्के हाथों से मिलाएंगे कि भिंडी टूटे ना। तो यहाँ पे मैंने मिला लिया है और अब इसे सिर्फ दो से तीन मिनट पकाएंगे कवर करके, ओवर कुक ना हो। दो तीन मिनट के बाद ही कवर हटा के एक बार हम इसे देख लेंगे। और फ्रेंड्स, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, बार बार भिंडी को नहीं मिक्स करना है तो भिंडी टूट सकता है। हाफ टी स्पून डालेंगे गरम मसाला, फ्रेश धनिया पत्ता और ये हमारा मसाला भिंडी बनके तैयार है। देखा ना आपने कितना झटपट ये बन जाता है। लास्ट में एक बार मिला देंगे और फ्लेम को मैंने यहाँ पे ऑफ कर दिया है। और देखिए कितनी अच्छी खुशबू आ रही है और बहुत अच्छी मसाला भिंडी बन के तैयार है। बहुत कम टाइम में बन जाता है, सिर्फ दस से पंद्रह मिनट में ये सब्जी बन के तैयार है। वाह, ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम लटपटी सी भिंडी बहुत टेस्टी लगती है। तो गर्मा गर्म इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। ये लीजिए फ्रेंड्स, मसाला भिंडी बनके तैयार है। इसे आप रोटी पराठे पूड़ी के साथ सर्व करिए, बहुत टेस्टी लगेगी। तो अलग-अलग तरह से भिंडी सब बनाते हैं, आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए, आपको बहुत अच्छी लगेगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करिएगा। फिर से मिलेंगे, बाय बाय।